आज हम गुजरात के सूरत शहर का बहुत ही फेमस street food locho बनाएंगे और इसे बनाना बहुत आसान है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप जितनी चना दाल और वन फोर्थ कप से थोड़ी कम उड़द दाल ली है। पहले तो इसे चार से पाँच बार अच्छे से धो लेना है, बाद में ये पानी निकाल लेंगे और पीने का पानी ऐड करके हमें इसे सात से आठ घंटे के लिए सोक कर लेना है। दाल यहाँ पर बहुत ही अच्छे से भीग गई है, तो अब हम इसे एक मिक्सर जार में लेंगे। पोहे को भी मैंने पंद्रह मिनट पहले सोक करने के लिए रख दिया था, तो उसका भी पानी निकाल कर इसमें ऐड कर देंगे। वन फोर्थ कप जितना दही और वन फोर्थ कप पानी ऐड करके हमें इसे पीस लेना है। लोचो का बैटर यहाँ पर रेडी है, तो हम इसे एक बर्तन में निकाल कर फर्मेंट होने के लिए छह सात घंटे साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर हमारा बैटर अच्छे से फर्मेंट हो गया है, तो अब हम इसमें मसाले कर लेते हैं। सबसे पहले तो एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट, नमक, हल्दी, हींग और तीन चम्मच मूंगफली का तेल ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद एक कप जितना बैटर हमें साइड में ले लेना है। एक कप बैटर के सामने हमें एक कप जितना पानी लेना है। इस माप से बनाओगे तो आपका लोचो हमेशा अच्छा बनेगा। अब हम इसमें एक चम्मच से थोड़ा कम इनो ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे और दो प्लेट में थोड़ा थोड़ा डालेंगे। ये जितना पतला होगा उतना ही टेस्ट में अच्छा लगेगा। दोनों प्लेट को स्टीमर में रखकर पंद्रह मिनट के लिए इसे हमें स्टीम कर लेना है। तब तक हम इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। नमक, काला नमक, चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर और आमचूर पाउडर को हमें एक चम्मच लेना है। काली मिर्च आधी चम्मच और लाल मिर्च पाउडर को हमें दो चम्मच लेना है। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाला रेडी। अब ग्रीन चटनी के लिए हमें धनिया, थोड़ा सा पुदीना, दो हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, नमक, काला नमक, जीरा, एक चम्मच शक्कर और आधा नींबू ले लेना है। अब इसमें मैंने पहले से जो लोचो बना के रखा था वो ऐड करेंगे और थोड़े से बर्फ के टुकड़े डाल के इसे मिक्सी में पीस लेना है। तो यहाँ पर अब चटनी भी बनके रेडी है। तो अब हम स्टीमर को खोल के चेक कर लेते हैं, जो लोचो है वो अच्छे से स्टीम हो गया है। आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट लोचो बनके रेडी हुआ है। इसे हमेशा गर्मा गर्म ही सर्व किया जाता है, तभी ये टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है। पहले तो हम इस गर्मा गर्म लोचो को एक प्लेट में लेंगे और ऊपर से मूंगफली का तेल डालेंगे। इसकी जगह आप मेल्टेड बटर का भी यूज कर सकते हो। ऊपर से हमने जो मसाला बनाया था वो डालेंगे। थोड़ी सी प्याज, हरी चटनी, थोड़ी सी प्याज ऊपर भी डालेंगे और बारीक वाली जो नायलॉन सेव आती है वो डाल देंगे। मेरे हस्बैंड को तो ये इतना पसंद आया कि बोले कल फिर से बनाना, मैं तो कल यही खाऊंगा। एंजॉय।